Swar Sadhna एक बहुत ही महत्वपूर्ण और सूक्ष्म प्रक्रिया है प्राण या वायु को काल, देश और स्थिति के अनुसार नियंत्रण करने की। Swar Sadhna, इसकी चर्चा प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति के अंतर्गत वायु तत्व चिकित्सा में की गई है और इसका प्रयोग शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक लाभों को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। Swar Sadhna, स्वर शब्द के कई सारे अर्थ होते हैं, जैसे सामान्य रूप से स्वर का अर्थ आवाज़ से लिया जाता है, परंतु योग अभ्यास या चिकित्सा के क्षेत्र में स्वर का जो अर्थ लिया गया है वह हमारी नाड़ियों से या वायु के मार्ग से लिया गया है, नासिका से लिया गया है। हमारी ये नाक है, नाक के दो छिद्र हैं, दायां और बायां। इनका संबंध सूर्य और चांद से है। जो नाक से सांस शरीर के अंदर जाता है, यदि तो सांस बाईं नाक से शरीर के अंदर जा रहा है तो उसको हम बोलते हैं कि सांस या प्राण का प्रवाह चंद्र स्वर से या ईड़ा नाड़ी से हो रहा है। और जब सांस दाईं नाक से शरीर के अंदर जाता है तो उसको बोला जाता है सूर्य स्वर या पिंगला नाड़ी से प्राण का प्रवाह चल रहा है। और जब दोनों नाक एक साथ चलने लगते हैं उस स्थिति को बोला जाता है प्राण का प्रवाह सुषुम्ना स्वर या सुषुम्ना नाड़ी में हो रहा है। अब हमारी ये जो नाक है, इससे एक ही बार में एक नाक चलती है। सांस या तो दाईं नासिका से चलता है या बाईं नासिका से। दिन में बहुत कम समय के लिए दोनों स्वर, दोनों नाक एक साथ चलने लगते हैं। वो अक्सर समय तब होता है जब एक स्वर से दूसरे स्वर में प्राणों का प्रवाह बदल रहा होता है। कुछ समय जब दायां नाक चल गया, अब जब बायां नाक चलना है तो जब बदल रहे होते हैं दोनों स्वर, तब कुछ समय ऐसा समय आता है कि कुछ सेकंड्स या पलों के लिए कि दोनों नाक एक साथ चलने लगते हैं। एक बार में जो सांस चलता है वह लगभग ढाई घड़ी तक एक नाक से चलता है, फिर ढाई घड़ी तक दूसरी नाक से चलता है। अब ढाई घड़ी का अर्थ क्या हुआ? ढाई घड़ी यह जो समय की इकाई को मापने की विधि या प्रक्रिया है, यह भारतीय काल गणना के अनुसार घड़ी शब्द का प्रयोग किया गया है। एक घड़ी के अंदर लगभग 24 मिनट होते हैं, तो ढाई घड़ी के अंदर 60 मिनट, 60 मिनट के अंदर हमारे यह स्वर बदलते रहते हैं। इस प्रकार से क्रम के अनुसार एक घंटा लगभग 60 मिनट एक स्वर चलता है, फिर 60 मिनट दूसरा स्वर चलता है, इस प्रकार से। परंतु यह अवश्य नहीं है कि एक एक घंटा ही चले सामान्य रूप से। अब पता कैसे लगाएं कि किस समय कौन सा स्वर हमारा चल रहा है, क्योंकि आगे जो भी चिकित्सा या जो भी बातें बताई जाएंगी वह इसी के ऊपर निर्भर है कि पहले आप पता लगाएं कि अभी इस समय आपका स्वर कौन सा चल रहा है। तो इसके लिए दो विधियां हैं, यहाँ पर हम उन दोनों की चर्चा एक एक करके करेंगे। सबसे पहले विधि, आप शांत बैठ जाएं अपने स्थान पर, पीठ गर्दन को सीधा करके आंखों को बंद कर लें। अपनी उंगली को इस प्रकार से नाक के आगे रखें और आपको अनुभव होगा कि एक तरफ से सांस नाक से बाहर निकल रहा है, या अगर दोनों तरफ से भी निकल रहा है तो एक तरफ से ज़्यादा प्रेशर के साथ निकल रहा है। जिस तरफ से आपको ज़्यादा भारी या ज़्यादा तेज़ सांस अनुभव हो वो वाला स्वर आपका चल रहा है। एक विधि। दूसरी विधि, एक नाक को बंद करें, दाईं नाक को बंद करें और बाईं ओर से सांस भरें। ऐसा पाँच से सात बार करें और फिर दूसरी नाक को बंद करें, ऐसा भी पाँच से सात बार करें। सांस लें, छोड़ें, फिर लें, फिर छोड़ें, पाँच पाँच सात सात बार करें। फिर उसके बाद अनुभव आपको होगा कि एक नाक से सांस आराम से अंदर गया है, एक नाक से खींचने में सांस को थोड़ी सी भारीपन या जोर लगाना पड़ा है। जिस तरह से आसानी से सांस शरीर के अंदर चले गया, इसका अर्थ वही वाला स्वर आपका चल रहा है। इन दोनों में से किसी भी एक विधि का प्रयोग करके आप पता लगा सकते हैं कि इस समय आपका कौन सा स्वर चल रहा है। जिस समय आपका चंद्र स्वर चल रहा है, अर्थ बाईं ओर से सांस का प्रवाह शरीर के अंदर हो रहा है लेफ्ट नॉस्ट्रल से, उस समय आपको शांति और स्थिरता वाले कार्य करने चाहिए। जिस प्रकार विद्या अर्जित करना, पढ़ाई करना, भजन, दान, पूजा पाठ, यज्ञ, हवन, सेवा करना, चिकित्सा करना या चिकित्सा करवाना, बीज बोना, मित्रता करना, खरीदारी करना, परीक्षा देना, कोई शुभ एवं मंगल कार्य करना और पानी पीना, यह जितने भी कार्य हैं यह तब करें जब आपका लेफ्ट नॉस्ट्रल बायां वाला स्वर चल रहा है, अर्थ ईड़ा नाड़ी या चंद्र स्वर चल रहा है। अब जिस समय आपका सूर्य स्वर अर्थ दाईं नासिका पिंगला नाड़ी से प्राण प्राण का प्रवाह शरीर के अंदर हो रहा है, उस समय आपको कठिन रुद्र ऊर्जा वाले कार्य करने चाहिए। जिस प्रकार विषय भोग करना, कसरत करना, यात्रा पर जाना, भोजन करना, घुड़सवारी करना या अन्य किसी भी जीव की सवारी करना, वजन उठाना, कोई वजन उठाने वाला कार्य है, स्नान करना और भोजन करना।
जिस समय सुषुम्ना स्वर अर्थ प्राण का प्रवाह दोनों नासिका से एक साथ एक बराबर समान मात्रा में हो रहा है, जिस प्रकार से आपने अनुभव किया, कुछ कई बार ऐसा भी अनुभव होगा कि दोनों नाक से आपको लगेगा बराबर ही नाक चल रही है, इस प्रकार से भी, और जब सांस लेंगे छोड़ेंगे तब भी। दोनों प्रक्रियाएं जो बताई गई हैं चेक करने की कि कौन सा नॉस्ट्रल आपका कौन सा स्वर चल रहा है। तो कई बार ऐसा भी अनुभव हो सकता है कि आपको दोनों ही बराबर या समान लगे। उस समय सुषुम्ना स्वर में दोनों नासिका एक साथ चल रही हैं, उस समय आपको योग अभ्यास, ध्यान, आत्मचिंतन और ऐसे कार्य करने चाहिए जिनको करने में कुछ भी पाने की भावना या इच्छा ना हो। अर्थ हम कोई भी कार्य करते हैं तो उसके पीछे कोई उद्देश्य या लक्ष्य होता है, परंतु यदि आप कुछ अपने जीवन शैली में ऐसा कार्य कर रहे हैं, किसी की आप सेवा कर रहे हैं, एक सेवा तो आप इसलिए कर रहे हैं कि बदले में इससे भी हमें कुछ मिलेगा, उसकी चर्चा हमने की गई थी पहले। अब एक सेवा है कि आप किसी की सेवा कर रहे हैं परंतु वापसी में कोई भी आपको लालच या कुछ भी मांग नहीं है, निष्काम कोई भी कार्य कर रहे हैं, उस समय वह कार्य तब करें जब सुषुम्ना स्वर में प्राणों का प्रवाह हो रहा हो। अब चर्चा करते हैं अपने अनुसार और आवश्यकता के अनुसार स्वरों को कैसे बदलें। ये कार्य आपको बता दिए कि भोजन इस स्वर में करना है और अन्य सब जो चीज़ें बताई गई हैं इस स्वर में करनी है। अब स्वरों को बदले कैसे? आपको यदि भोजन करना है और आपका बायां स्वर चल रहा है और आपको दायां स्वर चलाना है तो इसको बदलें कैसे? तो इसकी कई सारी विधियां हैं। यहाँ पर हम तीन विधियों की चर्चा करेंगे एक एक करके। पहली विधि, आपको यदि अपना दायां स्वर चलाना है, दाईं नासिका से आप चाहते हैं कि सांस अंदर जाए, तो आप बाईं ओर करवट लेके लेट जाएं। ऐसे बाएं हाथ का लेफ्ट हैंड का ऐसे तकिया बनाएंगे और लेफ्ट साइड करवट लेके आप लेट जाएंगे। जब आप लेफ्ट साइड करवट लेके लेटेंगे तो कुछ ही मिनट में, लगभग दो से चार मिनट के अंदर आपका दायां वाला स्वर चलने लग जाएगा। और यदि आपको अपना बायां वाला स्वर चलाना है, लेफ्ट नॉस्ट्रल, तो आप राइट साइड करवट लेके लेटेंगे तो आपका लेफ्ट वाला नॉस्ट्रल चलने लग जाएगा। पहली विधि। दूसरी विधि, जिस तरफ का सांस आपको बंद करना है, मान लीजिए अभी आपका दायां वाला चल रहा है और अब आपको बायां वाला चलाना है, तो आप अपनी दाईं नासिका को बंद कर दीजिए और बाईं ओर से ही सांस भरिए और छोड़िए। ये करने पे सांस जब आप खींचेंगे तो थोड़ी सी आपको खिंचावट या भारीपन लगेगा, सांस ज़बरदस्ती खींच रहे हैं क्योंकि ये वाला स्वर अभी बंद था, परंतु कुछ सेकंड्स या एक से दो मिनट तक इस तरह से करने से आपके दूसरी वाली नाक से प्राणों का प्रवाह शुरू हो जाएगा। जो आपको बंद करनी है उसको उंगली से बंद कर देंगे और दूसरी तरफ से ही सांस भरेंगे और छोड़ेंगे, जिस प्रकार से चंद्र भेदन और सूर्य भेदन प्राणायाम में किया जाता है। अब तीसरी विधि, आपको यदि अपना दायां वाला स्वर चलाना है तो आप अपने बाएं बगल में भुजा और ये इसके बीच में इस प्रकार से हाथ को रखेंगे और इसको यहाँ पे दबा देंगे, थोड़ा सा ताकत लगा के, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी ताकत लगा के, और पीठ गर्दन सीधी करके बैठे रहेंगे। ऐसा करने से कुछ ही सेकंड या कुछ ही मिनट में आप अनुभव करेंगे कि आपका दायां वाला स्वर चलने लग गया। और यदि अब आपको अपना बायां वाला स्वर चलाना है, आप चाहते हैं कि लेफ़्ट साइड से आपका सांस शरीर के अंदर जाए, तो राइट अंडर आर्म पे इस प्रकार से आपको हाथ रखना है और फिर इसको धीरे धीरे ऐसे दबा देना है और ऐसे ही पीठ गर्दन सीधी करके बैठे रहेंगे। तो यह तीन विधियां हैं। ज़रूरी नहीं है कि तीनों विधियां हर किसी के ऊपर लागू हों। कई बारी एक विधि का अभ्यास करने से आपको परिणाम ना मिले तो कुछ देर रुक के आप दूसरी विधि का भी प्रयोग कर सकते हैं। परंतु जब एक विधि का प्रयोग कर रहे हैं तो कई बारी एक मिनट लगता है, कई बारी दो या तीन मिनट, चार मिनट भी लगते हैं, तो थोड़ी सी आपको प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। उसके बाद आप जिस नासिका से चाहते हैं वहाँ से प्राणों का प्रवाह होने लग जाएगा। अब ये तो वही दाईं और बाईं नासिका को ईड़ा पिंगला या चंद्र स्वर और सूर्य स्वर को चलाने की बात। अब यदि आप चाहते हैं कि दोनों स्वरों में प्राण का प्रवाह समान मात्रा में हो तो इसके लिए आपको अनुलोम विलोम का अभ्यास करना होगा। अनुलोम विलोम का अभ्यास करने से सुषुम्ना नाड़ी में प्राणों का प्रवाह होने लग जाता है। आप कौन सा कार्य कर रहे हैं उसके अनुसार यदि आप स्वरों को चलाते हैं तो वह कार्य कम मेहनत, कम समय और बिना रुकावट, बिना किसी कलेश के निर्विघ्न संपन्न हो सकेगा। स्वरों के कुछ और प्रयोग भी कर सकते हैं। यदि शरीर में कहीं पे पीड़ा हो रही है, कोई रोग उत्पन्न हुआ है, तो उसकी जांच करें कि उस समय कौन सा स्वर आपका चल रहा है। उदाहरण के रूप में यदि आपको अभी अभी सिर दर्द होना शुरू हो गया तो तुरंत आप इस बात का पता लगाएं कि आपका कौन सा स्वर चल रहा है। अर्थ, अभी मेरे सिर में दर्द शुरू हो गया और मुझे पता लग गया है कि सिर में दर्द होना शुरू हो गया और अभी मेरा दायां वाला स्वर दाएं वाली तरफ से नाक शरीर के अंदर जा रहा है, तो अब मुझे अपना दायां वाला बंद करके बाईं ओर से यदि मैं प्राणों का प्रवाह शुरू कर दूंगा तो 90% तक संभावना है कि मेरा सिर दर्द ठीक हो जाएगा। तो इस प्रकार से भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, परंतु यह सब जो चीज़ें हैं यह कर सकते हैं। Swar Sadhna योग अभ्यास में इसको एक अलग स्थान दिया गया है सिद्धियां प्राप्त करने के लिए या योग की अवस्था तक पहुंचने के लिए। केवल Swar Sadhna इन्हीं शारीरिक लाभों तक या मानसिक लाभों तक ही सीमित नहीं है, इस बात को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। यदि शरीर में थकावट का अनुभव हो तो आप दाईं ओर करवट लेके लेट जाएं तो शरीर में थकावट कम महसूस होगी और आप ताजगी का अनुभव करेंगे। अर्थ, जब भी कभी थकावट हो तो आपको अपना चंद्र स्वर ईड़ा नाड़ी एक्टिव कर लेनी है, वहाँ से प्राणों का प्रवाह शुरू करवा देना है।
लो ब्लड प्रेशर होने पर तुरंत आप बाईं ओर करवट लें और लेटे रहें और उच्च रक्तचाप हाई ब्लड प्रेशर होने पर दाईं ओर करवट लेके लेटे रहें। और जब आपका लो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर लो हो गया है, तो अब इस समय आपको अपने सूर्य स्वर से प्राण को प्रवाहित करवाना है पिंगला नाड़ी से। और यदि तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है तो अब आपको अपने चंद्र स्वर से, ईड़ा नाड़ी से प्राणों का प्रवाह कराना है। ऐसा करने पे आपको लाभ मिलेगा। भोजन करते समय और भोजन के कुछ समय बाद तक, लगभग पंद्रह मिनट तक या उससे भी अधिक, आपका सूर्य स्वर अर्थ दाईं नासिका ही चलना चाहिए। इससे भोजन का पाचन ठीक से होगा। कब्ज, गैस, अपच, भोजन का पाचन ठीक से ना होना, ऐसी समस्याओं में लाभ मिलेगा। और इसके अलावा कार्यों के अनुसार यदि स्वरों को चलाया जाए तो यह शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक सभी प्रकार के लाभ आपको पहुंचाता है। तो इस विषय के लिए इतना ही। Swar Sadhna में इतनी ही चर्चा आपसे करनी थी। यदि कुछ बातें रह गई हों Swar Sadhna के संबंध में तो आप कोई भी प्रश्न करके उस चीज़ को पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अब अगली वीडियो में चर्चा करेंगे वायु तत्व चिकित्सा का जो अगला साधन है मर्दन। मर्दन का अर्थ मालिश। इसकी चर्चा हम अगली वीडियो में विस्तार से करेंगे।